यह है यह कंप्रेसर यह क्या करता है इधर से हुआ पंखवा जिब नसता है न तो यह तो जादे तो एर बाहर फेख देता है ताकि जहाज उड़े लेकिन यह जो कंप्रेसर है कहता है भाई साब तनी हमरो हवा दे ताकि इधर पेट्रोल जलाएंगे न तो यह चलेगा न तो आगे क्या होगा तो यह बाला एरिया है यह फैन है यह चुप्रेसर है जाते से ज़्यादे हवा लेता है चूपकि उचाही पे जाने पर हवा की कमी हो जाती है और हवा कम हो जाएगा और ऑक्सीजन कम होगा तो इंहन में आगे नहीं लगेगा अब यह यहाँ पे 10% क्या कर आते हैं से नोजल नोजल मतलब उसमें फुचुर फुचुर करके उसमें फ्यूल इंहन फेकते रहते हैं सब अब इंहन देखें यहां से इंहन आये गया है और यहां से चिंगारी आये गया है अब इंहन है चिंगारी है अब चाहिए ऑक्सीजन हवा में ऑक्सीजन उचाही पर कम रहता है तो कॉम ऑक्सिजन का काम पूरा कर दिये है भाई साभी कमप्रेसर 90% हवा उधर चला गया 10% घीच लिए सब घीच लेगा तो बुता यह जाएगा आग जलाना तो आधी में रख देंगे तो नहीं जल जाएगा अधी नहीं करना है तो यह कमप्रेसर इसको पॉरा करें तो इसे इधर भागेगी तो इधर एक ठोट टर्बाइन लगा दिया जता है पंखी लगा दिया जता है और यहीं पंखिया जुड़ा है आगे वाला पंखिया से तो जैसे यह कमप्रेसर हवा भेजा यहां इसका इंतजार कर रहा था फियूल जहाज में पेट् यहां आग लग रहा है इसे कहते हैं compression chamber यह प्रेस हो रहा है और यह हो गिए आपका fan यह उपर से निकल गिए आपका exhaust bypass वह जहाद चला दिया और यह जो गरम हवा निकली है यह आग लगके यह इस turbine को नचाएगी यह नचेगा turbine तो यह जुड़ा हुआ है आगे के पंखा से अ यह जरेगा तो यह नचने लगेगा हो गिया जहाँ जुड़ गिया यही से धान जेटी नचाएगा